नमस्कार दोस्तों, स्वागत है चैनल पे। दोस्तों इसके अंदर हम प्रोजेक्ट में देखेंगे कि जो LDR होता है वो किस तरीके से काम करता है। इस LDR को जैसे हम शेडो करते हैं तो हमारा बल्ब चालू हो जाता है और वैसे ही बंद हो जाता है। तो इसका पूरा सर्किट कैसे बनता है ये हम आपको स्टेप बाय स्टेप समझाते हैं।
ये देखिए दोस्तों, ये 220 ओम का रेजिस्टेंस हमने लिया है। उसके बाद में हम लेंगे 47K का रजिस्टर। दोनों रजिस्टर हमें क्वार्टर वोल्ट के लेने हैं, कोई ज़्यादा हेवी नहीं लेने। ये वाला रेजिस्टेंस हमने इसलिए लिया है कि यहाँ पे हम LED को कनेक्ट कर सकें। पॉजिटिव टर्मिनल पे हमने रेजिस्टेंस लगा दिया है और रेजिस्टेंस के नीचे जब जस्ट हम ट्रांजिस्टर लगा देंगे। और जो 47K का रजिस्टर था वहाँ पे हमने LDR लगा दिया है। और एक बैटरी लेंगे हम 9 वोल्ट की और हम दोनों जो ऊपर जो रजिस्टर है उनको आपस में जोड़ लेंगे वायर के द्वारा और इसको हम दे देंगे पॉजिटिव सप्लाई, यानी कि बैटरी की जो पॉजिटिव प्लस वाली सप्लाई है हम दोनों ट्रांजिस्टर को देनी है, सिर्फ इतना ही हमें करना है। और नेगेटिव जो सप्लाई है उससे पहले हम ये जो ट्रांजिस्टर का जो बेस होता है वहां से एक वायर लेके 47K के रजिस्टर और LDR के दोनों पे आप जहाँ पे ज्वाइंट हो रहे हैं वहां पे एक वायर ज्वाइंट कर देनी है, जो सीधी हमारी BC 547 जो हमारा ट्रांजिस्टर है यहाँ पे हम कनेक्ट कर देंगे। BC 548 पे आप ले सकते हैं, इसमें उसकी पिन सेम होती है। अब हम क्या करेंगे, जो ये हमारा बैटरी है वहां से नेगेटिव सप्लाई लेंगे और नेगेटिव सप्लाई हम LDR जो एक बची हुई पिन है उस पर जोड़ देंगे और दूसरी हम ट्रांजिस्टर के एमीटर पे जोड़ देंगे और एमीटर के बाद में कलेक्टर की जो वायर है उसको LED पे जोड़ देंगे, क्योंकि जैसे ये ट्रांजिस्टर स्विच करेगा, स्विच करने के बाद में ये LED को ग्लो कराएगा। तो ये स्विच कैसे करेगा, जब हमारा ये जो रेजिस्टेंस लगी हुई है 47K की, यहाँ से प्लस वाले वोल्टेज कुछ आएंगे और ट्रांजिस्टर के बेस तक जाएंगे, तो उसके बाद में ये हमारा ट्रांजिस्टर ऑन हो जाता है। ये इसकी कितनी सप्लाई होती है नीचे, तो इसको नेगेटिव देना पड़ता है और पॉजिटिव सप्लाई का इसमें ट्रिगर लगता है और ये जो नेगेटिव सप्लाई जस्ट स्विच होके ऊपर LED तक पहुंच जाती है। तो ये जैसे नॉर्मल कंडीशन में ये ऑन होना चाहिए अगर हम इसको LDR को हटा देंगे तो, लेकिन जैसे हम इसको LDR को लगाते हैं
और दोस्तों जैसे ही हम इस LDR को लगाने के बाद में इस पर अंधेरा करते हैं तो इसका रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाता है और रेजिस्टेंस ज़्यादा होने की वजह से हमारा जो ट्रांजिस्टर होता है वो ऑन हो जाता है। यानी कि अंधेरे के अंदर हमारा जो LED है वो ऑन हो जाएगी और उजाले के अंदर ऑफ हो जाएगी, क्योंकि उजाले के अंदर इसका रेजिस्टेंस होता है, प्रतिरोध होता है, बहुत ही कम हो जाता है और इस वजह से वो ऑफ हो जाता है हमारा ट्रांजिस्टर, क्योंकि इस पर वोल्टेज होते हैं ट्रांजिस्टर पे वो आ नहीं पाते। तो दोस्तों इस तरीके से ये हमारा LDR work करता है। इस पे जब यानी कि डार्क और लाइट दोनों के अंदर इसका रेजिस्टेंस कम ज़्यादा होता है। इस वजह से हमारा जो ट्रांजिस्टर होता है वो इसको रीड कर लेता है और LED को ऑन ऑफ करने काम आता है। यानी कि अंधेरे में रेजिस्टेंस ज़्यादा हो जाता है और इस वजह से हमारी LED glow करती है और उजाले के अंदर इसका प्रतिरोध होता है वो कम हो जाता है और हमारी LED of हो जाती है। तो इस तरीके का प्रोजेक्ट दोस्तों आप बना के और प्रेजेंट कर सकते हैं। काफ़ी कम कंपोनेंट्स के अंदर ये हमारा वर्क करने लगता है और काफ़ी अच्छी तरीके से इसको आप दिखा भी सकते हो और LDR को अच्छी तरीके से समझा भी सकते हो इसके अंदर, प्रोजेक्ट के अंदर। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा आज का टॉपिक, प्लीज़ मुझे कमेंट जरूर करिएगा और काफ़ी इजी तरीके से आप इसको बना भी सकते हैं। धन्यवाद।